हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे problems based on the capacitors combination. तो ये फर्स्ट प्रॉब्लम है जो ये इसमें ये कैपेसिटर्स ऐसे अरेंज किए गए हैं, टू माइक्रोफैरड के और वन वन माइक्रोफैरड के तीन कैपेसिटर हैं एंड टू माइक्रोफैरड के जो हैं वो सो, हमें इसकी जो है वो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस फाइंड आउट करनी है। तो फर्स्टली ये जो टू कैपेसिटर्स हैं ये दोनों ये सीरीज़ में हैं, इसको सोल्व कर लिया सीरीज़ के फार्मूले से, तो इनका सीरीज़ कॉम्बिनेशन का जो आंसर है वो वन माइक्रोफैरड आ गया। तो इसको रिप्लेस कर दिया, अब दोनों को रिप्लेस कर दिया एक कैपेसिटर से वन माइक्रोफैरड के, बाकी सारी अरेंजमेंट वैसी की वैसी है। देन नेक्स्ट अब हमने ये वन वन माइक्रोफैरड के ये जो दो कैपेसिटर्स हैं ये हैं पैरेलल में, इन पे पैरेलल का फॉर्मूला लगाया और इनका बन गया टू माइक्रोफैरड, इन दोनों का टू माइक्रोफैरड बन गया, तो इसको इन दोनों को इससे रिप्लेस कर दिया। अब बाकी की सारी अरेंजमेंट जो है वो वैसी की वैसी ही है। देन अब ये टू टू माइक्रोफैरड फिर से सीरीज में, इन पे सीरीज का फॉर्मूला लगाया, आंसर आ गया वन, तो इनको रिप्लेस कर दिया एक से, बाकी सारी की सारी अरेंजमेंट वैसे ही है। टू टू को सोल्व करके वन आ गया, बाकी अरेंजमेंट वैसे ही। अब ये दोनों पैरेलल में, इन पे पैरेलल का लगाया टू माइक्रोफैरड। डायग्राम को रिड्यूस करते जाना है साथ साथ में, इन दोनों कैपेसिटर्स की जगह पे एक कैपेसिटर्स आ गया, बाकी सारी की सारी अरेंजमेंट वैसी की वैसी ही है। देन ये टू एंड टू माइक्रोफैरड फिर से सीरीज में, सीरीज का फॉर्मूला लगाया, वन माइक्रोफैरड आ गया, तो इनको रिप्लेस कर दिया एक माइक्रोफैरड से दोनों को। अब ये दोनों पैरेलल में, पैरेलल का फार्मूला लगा के टू एंड एंड में दोनों टू टू जो दोनों हैं ये सीरीज में आ गए, तो इनका आंसर आ जाएगा सीरीज का फार्मूला लगा के one microfarad. Then next problem है हमारी, जो हमारे पास पांच कैपेसिटर्स हैं जो कि इस अरेंजमेंट से जुड़े हुए हैं, हमने इनकी इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस फाइंड आउट करनी है पी एंड क्यू पॉइंट्स के बीच में। तो इस अरेंजमेंट को जब मैंने थोड़ा सही करके बनाया तो P पॉइंट से R पॉइंट के बीच एक रेजिस्टेंस जुड़ी थी, P और R के बीच में जुड़ी थी C1 C1 लिख ली, R P एंड S के बीच में, P एंड S के बीच में C3 जुड़ी थी तो C3 लिख ली। अब S एंड R के बीच में ये रेजिस्टेंस C5 जुड़ी थी वो इस तरफ जोड़ ली। अब R एंड Q के बीच में C2 जुड़ी थी वो इस तरफ जोड़ ली, एंड S एंड Q के बीच में ये रेजिस्टेंस C4 जुड़ी थी जो वो नीचे आ गई। अब ये एक व्हीटस्टोन ब्रिज की कंडीशन है, ये व्हीटस्टोन ब्रिज आपके सेकंड यूनिट के सेकंड चैप्टर में आएगा। तो व्हीटस्टोन ब्रिज क्या कहता है, अगर C one by C two is equal to the C three by C four है, अगर ये कंडीशन है, इस कंडीशन को बोलते हैं balanced Wheatstone bridge. It is the condition of balanced Wheatstone bridge. Then जो ये बीच वाला कैपेसिटर्स है इसको हम क्या करते हैं, निग्लेक्ट करते हैं। इसे निग्लेक्ट करने का कारण क्या है, आर एंड एस पॉइंट्स पे पोटेंशियल का सेम होना। इसको निग्लेक्ट करने का कारण क्या है, आर एंड एस पॉइंट्स पे पोटेंशियल का सेम होना। अब हमने सी फाइव को निग्लेक्ट किया तो हमारे पास ये चार कैपेसिटर्स ही बचे, ऊपर वाले दोनों पर सीरीज का फार्मूला लगाया, वो आ गया हमारा टू माइक्रोफैरड सोल्व करके, नीचे वाले दोनों पर भी सीरीज का ही फार्मूला लगाया, वो भी टू माइक्रोफैरड। अब ये दोनों टू टू माइक्रोफैरड किस में हैं, पैरेलल में है, उन पे पैरेलल का फॉर्मूला लगाया तो four microfarad is its answer. Thank you for watching this video.